दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं इकोनॉमिक्स के टॉप 25 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में बहुत बार पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। 25 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। योजना आयोग का गठन कब किया गया था, ये आप लोगों के लिए टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन, मानव अधिकार आयोग की स्थापना कब हुई? दोस्तों, पहले क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में। तो 1993 याद रखना है आप लोगों को। पहले क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ट्राई करिए और कमेंट बॉक्स में आंसर बताने की कोशिश करिए दोस्तों। उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों, राइट आंसर रहेगा 15 मार्च को। दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई? 1986 में। तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्न में कौन भोज्य पदार्थों की शुद्धता की गारंटी देता है? क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर रहेगा एगमार्क, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? 24 दिसंबर को, यानी कि सही उत्तर रहेगा ए। प्यारे दोस्तों, आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में। इस PDF के अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए। आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप लोग डायरेक्टली PDF प्राप्त कर सकते हैं। छठा क्वेश्चन है, नीति आयोग का गठन कब किया गया था? नीति आयोग का गठन कब किया गया था? राइट आंसर रहेगा 1 जनवरी 2015 को। छठे क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। योजना आयोग को खत्म करके नीति आयोग का गठन किस पंचवर्षीय योजना के कार्यकाल में किया गया था?
बारहवीं पंचवर्षीय योजना में दोस्तों। सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर बी हो जाएगा। तीव्रतम एवं समावेशी विकास किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था? ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का। आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन है, सातवीं पंचवर्षीय योजना निम्न में से किस मॉडल पर आधारित थी? डब्ल्यू मिलर मॉडल पर। नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, सातवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से कब तक रहा? सातवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से कब तक रहा? दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा उन्नीस सौ पिचासी से नब्बे। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, भोजन, काम और उत्पादन का नारा किस पंचवर्षीय योजना के कार्यकाल में दिया गया था? इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा सातवीं पंचवर्षीय योजना के, यानी कि D is the right answer. NABARD तथा एग्जिम बैंक की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के कार्यकाल के समय हुई थी? छठी पंचवर्षीय योजना के, यानी कि A is the right answer. किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य गरीबी गरीबी उन्मूलन था? पांचवी पंचवर्षीय योजना का, यानी कि थर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। कौन सी पंचवर्षीय योजना चार वर्ष में ही समाप्त हो गई थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। पांचवी पंचवर्षीय योजना दोस्तों चार वर्ष में ही समाप्त हो गई थी। फोर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। भारत में हरित क्रांति का जनक किस कृषि वैज्ञानिक को कहा जाता है? सेशन आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक करते चलिए, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में। Only top study YouTube channel पर ये वीडियो दोपहर में दो बजे रेगुलर आती है और इसकी प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एम एस स्वामीनाथन, पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। सोलहवां क्वेश्चन है, किस क्रांति की शुरुआत तृतीय पंचवर्षीय योजना के कार्यकाल के समय हुई थी?
सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा हरित क्रांति की। ठीक है, सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, उन्नीस में Bokaro iron and steel industry की स्थापना किस देश की सहायता से की गई थी? सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा रूस देश की सहायता से, यानी कि B is the right answer. अट्ठारहवां क्वेश्चन है, किस पंचवर्षीय योजना के दौरान दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला जैसे बड़े कारखाने स्थापित किए गए? अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना के, यानी कि B is the right answer. उन्नीसवां क्वेश्चन है, किस पंचवर्षीय योजना में उद्योग व खनिज क्षेत्र को प्राथमिकता दी गई थी? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना में, यानी कि B is the right answer. बीसवां क्वेश्चन है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित था? सही आंसर रहेगा पीसी महालनोबिस मॉडल पर। बीसवें क्वेश्चन का सही आंसर ए हो जाएगा। इक्कीसवां है, किस पंचवर्षीय योजना में कृषि को उच्च प्राथमिकता दी गई? इक्कीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा प्रथम पंचवर्षीय योजना, यानी कि इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। प्रथम पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? बाईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा हेराड डोमर मॉडल पर। बाईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर डी हो जाएगा। तेईसवां क्वेश्चन है, पहली पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से कब तक रहा था? उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, पंचवर्षीय योजना के निर्माण के लिए गठित योजना आयोग की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती थी? चौबीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा प्रधानमंत्री के, यानी कि A is the right answer.
योजना आयोग का गठन कब किया गया था? 15 मार्च 1950 को। 25वें क्वेश्चन का सही उत्तर ए हो जाएगा। देखिए 25 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं, सबसे पहले तो अपना स्कोर बताइए। सातवीं पंचवर्षीय योजना निम्न में से किस मॉडल पर आधारित थी? ये आप लोगों के लिए टेस्ट क्वेश्चन है, इसका भी आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। Only top study app download नहीं किया तो Download करिए और 5 स्टार की रेटिंग भी ज़रूर करिएगा। और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक ये मास्टर PDF नहीं ली है तो एक सौ सत्तर रुपये की PDF है, इसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप डायरेक्टली PDF प्राप्त कर सकते हैं। सेशन आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।